आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि प्रीपेड और पोस्ट पेड में क्या डिफ्रेंस होता है प्रीपेड में आप लोग को पें अडवास करना पड़ता है और आप सर्विस बाद में यूज करते हो जैसे आप अपना कई बार मोबाईल रिचार्ज करवाते हो तो हमेशा आपको पेंट पहले करनी पड़ती है और पेंट होने के बाद फिर आप सर्विस यूज कर सकते हो Postpaid में क्या होता है आप service पहले यूज़ कर लेते हो लेकिन उसका जो payment है वो बाद में करते हो Just like electricity bill इसमें क्या होता है आप पहले जो electricity होती है वो consume करते हो और आपको फिर उसके बाद bill pay करना होता है तो यही difference है prepaid और postpaid में जो आपके सामने है Thank you.